दिल्ली से सीधी तस्वीरें आप देख रहे थे, जहां कांग्रेस पार्टी ने अभी अभी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म की है और देश के अलग अलग राज्यों की कुल उनतालीस सीटों से कांग्रेस के प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया है। Madhya Pradesh से जरूर कोई कैंडिडेट का नाम डिक्लेयर ना किया हो, लेकिन पड़ोसी राज्य Chhattisgarh से जरूर पार्टी ने छह प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया है। Chhattisgarh की कुल ग्यारह सीटों में से छह सीटों पर पार्टी ने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं और जैसा कि NDTV पर आप लगातार खबरें देख रहे थे, वही हुआ। पूर्व मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel को राजनांदगांव से चुनाव लड़ाया जाएगा। वहीं शिव डहरिया, जो पूर्व नगरीय प्रशासन मंत्री रहे हैं, उनका नाम इस लिस्ट में है। चलिए ज्यादा जानकारी लेंगे, बातचीत करेंगे हमारे सहयोगी जुल्फिकार अली raipur से हमारे साथ बने हुए हैं। जुल्फिकार, ग्यारह में से छह सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर दिया पार्टी ने और कुछ देर पहले हम चर्चा भी कर रहे थे, शिव डहरिया, vikas upadhyay, Bhupesh Baghel, Jyotsna Mahant, ये तमाम वो नाम हैं जहां जो अलग अलग छह सीटों पर चुनाव लड़ेंगे।
दीपक, अब हम हम लोग अभी पिछले दो तीन दिन से इस खबर पे बने हुए हैं और तो लगातार अपने हम लोग जो चर्चा कर रहे थे वो उसके अनुसार अगर देखें तो ये पूरे छह के छह नाम रिपीट हो चुके हैं, जिनकी हम चर्चा कर रहे थे कि राजनांदगांव से पूर्व मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel चुनाव लड़ेंगे। हालांकि इस पर भी हमने बहुत सारी चर्चा की कि वो उनकी मंशा नहीं है, लेकिन पार्टी आलाकमान चाह रही है कि वो वहां से चुनाव लड़ें। इसके अलावा ताम्रध्वज साहू का जो नाम महासमुंद से आया, पहले इनके नाम की चर्चा durg से हो रही थी, लेकिन durg से के बाद क्योंकि एक बार वहां से चुनाव लड़ चुके हैं और durg ग्रामीण से विधानसभा चुनाव हार गए, तो ऐसी स्थिति में देखेंगे तो durg और महासमुंद दो ऐसी सीटें हैं जहां पे साहू मतदाताओं की संख्या बहुत बड़ी है। तो ऐसे में rajendra sahu के नाम की हम चर्चा कर रहे थे, तो rajendra sahu का नाम यहाँ पर फाइनल कर दिया गया है durg लोकसभा सीट से। और दूसरा अगर बात करें महासमुंद से, तो महासमुंद से ताम्रध्वज साहू जो पिछली सरकार में गृह मंत्री भी रहे, रहे हैं और पीडब्ल्यूडी विभाग इनके पास था और कांग्रेस के कद्दावर नेताओं में इनका नाम शुमार होता है और राहुल गांधी के भी करीबी कहे जाते हैं, क्योंकि कांग्रेस के जो पिछड़ा जो पिछड़ा कांग्रेस है उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो ऐसे में साहू समाज को साधने के लिए, क्योंकि साहू समाज एक बहुत बड़ा फैक्टर है, विधानसभा चुनाव में दीपक आपने देखा होगा कि किस तरीके से साहू समाज को साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने क्या क्या नहीं किया। ईश्वर साहू को मैदान में उतारा साझा से और पूरी तरीके से पॉलराइजेशन उस क्षेत्र में हुआ और ये बताने की कोशिश की गई कि साहू समाज बहुत नाराज है और ऐसा हुआ भी कि Chhattisgarh से कांग्रेस की सरकार चली गई और भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आ गई। अब पहली लिस्ट में अगर आप देखें तो पहले में ग्यारह लोकसभा सीटों में से छह सीटें फाइनल कर दी गई हैं। उनमें दो साहू समाज से हैं, एक राजन साहू जिन्हें durg से सीट दी गई है और दूसरी अगर बात करें तो ताम्रध्वज साहू। इसके अलावा अगर बात करें जिस पर हम चर्चा कर रहे थे कि Jyotsna Mahant फिर से उन्हें रिपीट किया जाएगा, क्योंकि उस क्षेत्र में महंत परिवार की आ, का जो राजनीतिक करियर है, राजनीतिक पारी है, वो बहुत लंबी है, क्योंकि उनके पति चरणदास महंत और उनके पिता बिसाहू दास महंत उस क्षेत्र में लंबे समय से राजनीति करते आ रहे हैं, तो उस क्षेत्र में उनकी पकड़ है और वो किसी नाम के मोहताज नहीं है।